हाय स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर नरेंद्र कुमार, सहायक आचार्य समाजशास्त्र, राजकीय कला महाविद्यालय सीकर। आज हम BA III वर्ष के जो समाजशास्त्र के विद्यार्थियों का जो द्वितीय पेपर है उसमें जो <clears throat> नगरीय समाजशास्त्र के एक महत्वपूर्ण बिंदु भारत में नगरीय नगरीकरण के कारक कौन-कौन से हैं उन पर चर्चा करेंगे। Factors of urbanisation in India, Bharat में नगरीकरण के कौन-कौन से कारक है, यानी वे कौन से कारक है जिन्होंने भारत में नगरीकरण को या नगरों के विकास को प्रोत्साहन दिया और जिसके कारण भारत में नगरों नगरों का विकास तेजी से हुआ और नवीन नगर अस्तित्व में आए। तो इन विषयों पर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले भारत में ऐसे अनेक कारक हैं जिनके कारण नगर अस्तित्व में आए। सबसे पहले हम देखें तो कृषि में क्रांति। जब रिवॉल्यूशन इन एग्रीकल्चर, कृषि में जब क्रांति हुई <clears throat> तो अधिक पैदावार के बीच खाद, सिंचाई के साधनों के विकास, बिजली और मशीनों का प्रयोग बढ़ा। अतः खेती में कार्य करने वाले लोगों की संख्या, जब मशीनों का आगमन हुआ तो श्रमिकों की संख्या कम होने लगी। इस प्रकार जब अधिकांश कार्य मशीनों से होने लगा तो लोगों को खेती से रोजगार कम मिलने लगा और परिणाम स्वरूप लोग नवीन रोजगार की तलाश में और स्किल डेवलपमेंट के लिए नगरों की ओर जाने लगे। इस प्रकार नगरीय जनघनत्व में वृद्धि हुई, जनसंख्या के आकार में वृद्धि हुई और नगरों का विस्तार होने लगा। दूसरी एक बड़ी वजह जो थी जनसंख्या में वृद्धि, ग्रोथ इन पॉपुलेशन। गांवों में जनसंख्या में निरंतर वृद्धि होने लगी। जनसंख्या वृद्धि के कारण भूमि पर दबाव बढ़ने लगा और इस दबाव के कारण बहुत सारे लोगों को जमीन या भूमि बहुत सारे लोगों को जॉब नहीं दे सकती थी। अतः अधिक अधिक जनसंख्या के कारण बहुत सारे लोग शहरों की ओर माइग्रेशन करने लगे। वो गांव छोड़ करके रोजगार की तलाश, जीविका की तलाश में <clears throat> शहरों की ओर चल पड़े और इस प्रकार धीरे धीरे नगरों का आकार बढ़ने लगा। तीसरा एक कारण है उद्योग धंधे, इंडस्ट्री एंड ट्रेड। उद्योग धंधों की तलाश में भी लोग नगरों की ओर प्रवास करने लगे क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में कृषि के अलावा दूसरे रोजगारों की कमी थी और शहरों में नवीन फैक्ट्री और इंडस्ट्री लगती रहती थी और वहाँ पर काम करने वाले लोगों की आवश्यकता भी थी और इनकी पूर्ति करने के लिए ग्रामीण जनसंख्या नगरों की ओर प्रवास करने लगी और इस प्रकार नगरीय जनसंख्या का विस्तार हुआ। चौथी बात, यातायात और संचार के साधन भी महत्वपूर्ण थे। यातायात और संचार के साधनों के कारण भी ग्रामीण जनसंख्या का नगरों की ओर जाना संभव हुआ और इस कारण यातायात और संचार के साधनों के तीव्र विकास के कारण बड़ी मात्रा में जनसंख्या गांवों को छोड़ छोड़कर नगरों की ओर अट्रैक्ट हुई। इसके अलावा एक अगर पांचवा हम कारण देखें तो ग्रामीण क्षेत्र की गरीबी एक पुशिंग फैक्टर के रूप में काम करती है। ग्रामीण क्षेत्र की गरीबी से परेशान लोग समृद्धि का सपना संजोए हुए नगरों की ओर बढ़े और इसके कारण नगर तेज़ी से जन आधिक्य में बदल गए। वहाँ पर जनसंख्या का घनत्व बढ़ने लगा। तो ये भी एक बड़ा महत्वपूर्ण कारण है। धार्मिक, शैक्षिक, खेलकूद आदि कारण भी नगरों का विकास हुआ। जब कोई कार, जब कोई स्थल तीर्थ स्थान बन जाता है, खेल का महत्वपूर्ण केंद्र बन जाता है, शिक्षा का केंद्र बन जाता है, तब भी लोग उस नगर की ओर, उस स्थान की ओर लोग आकृष्ट होते हैं और धीरे धीरे वहाँ पर जनसंख्या बढ़ने लगती है और इस प्रकार नगरीय जनसंख्या का विस्तार होता है और इससे नगर अस्तित्व में आते हैं। तो शिक्षा, सामाजिक गतिविधियाँ, सांस्कृतिक गतिविधियाँ आदि भी महत्वपूर्ण कारक हैं जो किसी भी क्षेत्र को नगर के रूप में तब्दील कर देती है। राजनीतिक गतिविधियों के केंद्र के रूप में भी जब कोई इलाका गतिविधियों का केंद्र बन जाता है तो वह भी नगर में तब्दील हो जाता है। उदाहरण के लिए दिल्ली लंबे समय तक राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र रही है, सत्ता का केंद्र रही है, अतः वहाँ पर जनसंख्या का जमावड़ा अधिक देखने को मिलता है और वह नगर में तब्दील हुआ। नगर के विकास का, नगरीकरण की प्रक्रिया का एक निर्धारक सुरक्षा की भावना भी है। नगरों में सुख सुविधाएँ होती हैं, अनेक प्रकार की जो सेवाएँ हैं वो नगरों में आसानी से मिल जाती है। चिकित्सा, शिक्षा, पुलिस, न्यायालय, बैंक आदि सभी सुविधाएँ नगरों में आम आमतौर पर मिल जाती है और इनसे अट्रैक्ट होकर के व्यक्ति नगरों की ओर माइग्रेट कर जाता है।
एक अन्य कारक जो नगरीकरण को प्रोत्साहित करता है वह है मनोवैज्ञानिक कारक यानी साइकोलॉजिकल फैक्टर। ऐसे अनेक मनोवैज्ञानिक कारक नगरों में विद्यमान होते हैं जो व्यक्ति को अपनी ओर आकृष्ट करते हैं। भौतिक सुख सुविधाएँ, जॉब की अनेक अपॉर्चुनिटीज़, आधुनिक फैशन, होटल, क्लब, सिनेमाघर, चिकित्सालय, मनोरंजन के दूसरे साधन, सिने सिनेमाघर, थिएटर आदि ऐसे हैं कारक हैं जो व्यक्ति को नगरों की ओर आकृष्ट करते हैं और इस कारण नगरों का विस्तार होता है। तो इस प्रकार कुछ ऐसे कारक हैं जो नगरों की ओर लोगों को आकृष्ट करते हैं और ग्रामीण क्षेत्र में कुछ ऐसे कारक हैं जो लोगों को गाँव से निकलकर शहरों की ओर जाने के लिए बाध्य करते हैं। तो कुछ पुशिंग फैक्टर्स हैं, कुछ अट्रैक्टिंग या पुलिंग फैक्टर्स हैं जो दोनों मिलकर के जनसंख्या का शहर की ओर उसको धक्का मारते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो इस प्रकार जो छोटे शहर है वो बड़े शहर में और बड़े शहर महानगरों में तब्दील हो जाते हैं। इस प्रकार ये बहुत सारे फैक्टर हैं जो नगरीकरण को प्रोत्साहन देते हैं। अब आगे हम देखते हैं नगरीकरण के कारण भारतीय समाज पर क्या असर पड़ा। नगरीकरण के कारण भारतीय समाज पर जो असर पड़ा उसको हम कई पॉइंट्स में देख सकते हैं। लगभग छह पॉइंट्स के रूप में देखेंगे। नगरीकरण के कारण भारतीय समाज के विभिन्न पक्षों पर व्यापक असर पड़ा, जैसे विवाह पर प्रभाव पड़ा। विवाह एक महत्वपूर्ण संस्था है जो यौन संबंधों को नियंत्रित करती है। नगरीकरण नगरीकरण के कारण ये संस्था व्यापक स्तर पर प्रभावित हुई। हिंदू विवाह के उद्देश्यों और प्रथाओं में नगरीकरण के कारण व्यापक बदलाव हुआ। विवाह का उद्देश्य अब धर्म न रहकर रति हो गया है। प्रेम विवाहों का प्रचलन बढ़ने लगा है। विधवा पुनर्विवाह, विवाह विच्छेद, अंतर्जातीय विवाह आदि नगरों में अधिक होने लगे हैं। विवाह अब जन्म जन्मांतर का संबंध नहीं रहा है। नगरों में विवाह केवल वर वधु के संबंध मात्र रह गए हैं। तो और जहाँ पूर्व में वो एक पारिवारिक रिश्ता था, वह अब व्यक्तिगत रिश्ता बन के रह गया है। तो इस प्रकार के बदलाव नगरीय क्षेत्र में आराम से देखे जा सकते हैं। परिवार भी व्यापक स्तर पर बदला है। नगरीकरण के कारण परिवार का आकार छोटा हुआ है। बड़ा परिवार नगरों में सर्वाइव नहीं कर सकता, अतः नगर नगर में जो परिवार है, नगरीकरण के कारण परिवार का आकार छोटा हुआ है।
जाति पर भी व्यापक असर पड़ा है। एक तीसरा का, तीसरा पॉइंट है कि जाति भी नगरों में काफ़ी बदली है। नगरीकरण के कारण जातिगत जो भेदभाव, छुआछूत थे वो खत्म हुए हैं। व्यावसायिक प्रतिबद्धता, विशेष व्यवसायों के प्रति विशेषाधिकार भी समाप्त हुए हैं। कुछ जातियों के जो निम्न स्तरीय व्यवसाय थे वो अब जातिगत स्टिग्मा के रूप में नहीं रह गया है। कुछ जातियां जो उच्च स्तरीय जातियां थी और उन्होंने कुछ उच्च स्तरीय व्यवसायों को अपना व्यक्तिगत और जातिगत अधिकार मान रखा था, वो अब अधिकार समाप्त हो गया है। तो नगरीकरण के कारण जाति व्यवस्था पर व्यापक असर हुआ। स्त्रियों की स्थिति में भी बहुत ज़्यादा बदलाव हुआ है। नगरीकरण के कारण स्थितियों को महत्व मिला है, पुरुषों के बराबर महत्व मिला है। वे शिक्षा के साथ साथ रोजगार आदि में भी पुरुषों के बराबर खड़ी हुई हैं। अनेक प्रकार की समस्याएं, कुरीतियां जो महिलाओं के साथ जुड़ी हुई थी, जैसे पर्दा प्रथा है, बाल विवाह है, वैधव्य है, इन वैधव्य, विडोहुड आदि सभी चीज़ें अब महिलाओं के साथ इनका महिलाएं इनसे मुक्त हो गई है। तो ऐसे कई पक्ष और भी हैं जो जिनके कारण महिलाओं को जिनसे महिलाओं को मुक्ति मिली है। इसके अलावा एक पॉइंट है सामाजिक गतिशीलता में परिवर्तन। नगरीकरण के कारण सामाजिक गतिशीलता बहुत आम बात हो गई है। नगर व्यक्ति को अनेक प्रकार के ऐसे जीवन अवसर उपलब्ध करवाता है जिसके कारण व्यक्ति अपने जीवन में, अपनी स्टेटस में बदलाव कर सकता है। तो इस प्रकार नगर सामाजिक गतिशीलता को प्रोत्साहन देते हैं। और इन सब के अलावा सामाजिक नियंत्रण है, सामाजिक स्त्रीकरण है और जीवन विधि में बदलाव है, संस्कृति में बदलाव है, धर्म के प्रभाव में बदलाव है, ऐसे अनेक ऐसे कारक हैं जो नगरीकरण के कारण भारतीय समाज में अस्तित्व में आए। तो इनका जो पीडीएफ मटेरियल है वो मैं व्हाट्सएप ग्रुप में अवेलेबल करवा दूंगा। बाकी इन टॉपिक्स को आप थोड़ा समझने का प्रयास करें। Thank you.